हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari Wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है टाटा ग्रुप की तरफ से बम्पर भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। और ये जो वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे टाटा ग्रुप का एक डिफेंस सेक्टर है जो कि आपका टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड है, जो कि DRDO के साथ भी काम करता है, जो कि डिफेंस सेक्टर की कंपनी आपकी रहेगी, इनके साथ भी काम करता है। इनकी तरफ से लार्ज स्केल में हायरिंग आपको देखने को मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो लगभग यहाँ पे 1228 पदों के लिए वैकेंसी देखने को मिलेगी और ये सारे पद यहाँ पे परमानेंट जॉब के लिए निकाले गए हैं, जहाँ पे आपका सैलरी बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग सैलरी जो आपका रहेगा 8.5 LPA आपको देखने को मिलेगा, लगभग साढ़े आठ लाख रुपए पर एनुअल CTC आपको देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है। इंडिया में अगर आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आपने Diploma कर रखा है तो भी आप एलिजिबल है, बी बी टेक कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, और यदि आपने यहाँ पे ITI कर रखा है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर पाएंगे। लगभग सारी ब्रांच और सारे ट्रेड आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कैसे आपको अप्लाई करना है उस प्रोसेस के बारे में देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। 900 प्लस लाइक आपको करवा देने हैं, अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके जरूर से बता देना, इससे आपको फायदा मिलेगा कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा जो आपने मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता रखा है। आपको बताना है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस होल्डर हो। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों जगह एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने डायरेक्टली टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस पर आपको क्लिक करना है, डायरेक्टली आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और बात कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सिलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम करते हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, जॉब लोकेशन आपको कौन-कौन सा देखने को मिलेगा, सैलरी क्या रहेगा एंड यहाँ पे कंपनी कौन-कौन से बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करवाएगी, ये सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे। बस आप वीडियो को अच्छे से पूरा देख लीजिएगा ताकि आपको अप्लाई प्रोसेस समझ में आ जाए। अब मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे लिंक्डइन पे, जहाँ पे इन्होंने जॉब वैकेंसी निकाला है और ये वैकेंसी यहाँ पे निकाला गया है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के द्वारा, जो कि यहाँ पे आपका डिफेंस सेक्टर की कंपनी आपको देखने को मिलेगी, जो कि DRDO के साथ भी काम करती है और भी बहुत सारे पीएसयू के साथ इन्होंने काम कर रखा है। बेसिकली यहाँ पे ये डिफेंस सेक्टर की कंपनी रहने वाली है।
अब यहाँ पे 17 घंटे पहले जॉब वैकेंसी पोस्ट आउट किया गया है और यहाँ पे क्वालिटी इंस्पेक्टर की पोजीशन आपको देखने को मिलेगी। इन्होंने अप्लाई लिंक यहाँ पे प्रोवाइड करवा दी है, इस पे आप डायरेक्टली क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे इन्होंने पूरा डिटेल से मेंशन कर रखा है। और यहाँ पे बात की जाए कि आपका जॉब लोकेशन क्या रहेगा, जॉब लोकेशन आपका वडोदरा गुजरात का रहेगा, मतलब कि आपको गुजरात के लिए रीलोकेट होना पड़ेगा। और यहाँ पे लास्ट डेट रहेगा 16 जनवरी 2024 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि अगर आप 16 जनवरी तक इसको अप्लाई कर देते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप 16 जनवरी के बाद वीडियो देख रहे हैं तो आप इसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो इसका अप्लाई लिंक है वो डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब हम जल्दी से जान लेते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो ये जो अप्लाई लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्टली ये टैब ओपन हो जाएगा, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इन्होंने डायरेक्टली मेंशन भी कर रखा है कि हायरिंग अलर्ट क्वालिटी इंस्पेक्टर की पोजीशन रहेगी और यहाँ पे जॉब लोकेशन वडोदरा गुजरात का रहेगा। जहाँ पे स्टार मार्क इन्होंने मेंशन कर रखा है वो इंडिकेट करता है कि आपका यहाँ पे मैंडेटरी है, उसको आप खाली नहीं छोड़ सकते। जैसे कि यहाँ पे आपका फुल नेम आ जाएगा कि आपका जो पूरा नाम है उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर आ जाएंगे, जैसे कि मोबाइल नंबर के आगे ये स्टार मार्क दे रखा है तो इस ऑप्शन को फिल करना पड़ेगा। आपके जो भी मोबाइल नंबर है वो एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद आता है कि आपकी ईमेल आईडी क्या है, तो आपकी जो एक्टिव ईमेल आईडी है वो यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। फर्दर यहाँ पे आपसे कांटेक्ट किया जाएगा आपके मोबाइल नंबर के थ्रू और आपकी ईमेल आईडी के थ्रू। उसके बाद क्या करना है यहाँ पे कि आप जिस कंपनी में काम करते हैं करंट कंपनी के अंदर, उस कंपनी का नाम डाल सकते हैं। यदि आपने कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है, जहाँ से भी अप्रेंटिसशिप किया है उस अप्रेंटिसशिप किस कंपनी से कर रखा है उसके बारे में डिटेल से बता सकते हैं। उसके बाद पूछा गया है यहाँ पे पास्ट कंपनी का क्या नाम था, यहाँ पे आप डाल सकते हैं। अगर आपने किसी कंपनी में काम नहीं किया है पास्ट कंपनी में तो आप यहाँ पे एन ए फिल कर सकते हैं। अपनी करंट कंपनी के बारे में यहाँ पे डिटेल से बता सकते हैं। अब पूछा है कि यहाँ पे एक्सपीरियंस अगर आपको है एरोस्पेस क्वालिटी के अंदर, अगर आपके पास है तो यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे एन ए फिल कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे 0.00 फिल कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। उसके बाद यहाँ पे आपका आता है कि in which industry you have work, कौन सी इंडस्ट्री में आपने काम कर रखा है, तो यहाँ पे आपने एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग में कर रखा है तो उसके बारे में अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं। एमआरओ में कर रखा है उसके बारे में बता सकते हैं। किसी अदर इंडस्ट्री में काम कर रखा है तो अदर वाला ऑप्शन है, इस पर टिक करना है और यहाँ पे जिस इंडस्ट्री में काम किया है उसके बारे में डिटेल से बता देना है। करंट CTC कितना है उसके बारे में आप बता सकते हैं। अगर आप यहाँ पे मान लेते हैं कि आपने कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है और आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे, तो आपका जो भी यहाँ पे एनुअल आपका मंथली कितना आपका यहाँ पे स्टाइपेंड था उसके अकॉर्डिंग आप बता सकते हैं कि आपको कितना पेमेंट मिलता है। Then फिर यहाँ पे इन्होंने बोला है कि आप यहाँ पे रीलोकेट होने के लिए तैयार हैं वडोदरा गुजरात के लिए, तो यहाँ पे आपको रीलोकेट होना ही पड़ेगा। आप यहाँ पे नो वाले बटन पे टिक करेंगे तो सिलेक्शन ही नहीं होगा, आपको यहाँ पे यस वाला जो बटन है उस पर आपको टिक करना पड़ेगा। उसके बाद पूछा है कि आपका यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। अगर आपने Diploma कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है या फिर आपने कोई ITI कर रखा है तो ITI वाले अदर वाला ऑप्शन टिक करेंगे। जिन्होंने Diploma बी बी टेक कर रखा है वो यहाँ पे अपने Diploma बी बी टेक में टिक कर सकते हैं। उसके बाद पूछा है कि यहाँ पे कि आपकी जो ब्रांच है बी बी टेक और Diploma की क्या ब्रांच है, ठीक है, जैसे कि इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है या फिर आपने किसी अदर ट्रेड से कर रखा है तो यहाँ पे आप अदर वाला ऑप्शन टिक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं अदर ऑप्शन को टिक कर देता हूँ तो आपकी जो भी ब्रांच है अलग है, सिविल है या फिर आपकी ब्रांच में आपकी मेटलर्जी है, केमिकल है, कोई भी ब्रांच है उसको टिक कर दीजिएगा। उसके बाद पूछा है कि यहाँ पे आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट है कि नहीं है, है तो यस कर दीजिएगा। अगर आपके पास नहीं है, जो आपका एनडीटी का एनएस का होता है, नहीं है तो आप नो टिक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास है तो कहाँ पे, किस में है, यूटी में है, पीटी में है, इसी में है या फिर अदर में है, तो आपको यहाँ पे टिक ही नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे आपने ऊपर नो वाला बटन टिक कर दिया है तो यहाँ पे स्टार मार्क नहीं दे रखा तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद पूछा है यहाँ पे कि आपको हैंड्स ऑन क्वालिटी, आपको इंस्पेक्शन का एक्सपीरियंस है कि नहीं है, किस इंडस्ट्री के अंदर है तो आप उसके बारे में बता सकते हैं। एयरफ्रेम में, इंजन में, इलेक्ट्रिकल में है, ठीक है, या फिर आपको एरोस्ट्रक्चर के अंदर है, जिसमें भी है उसके बारे में आप बता सकते हैं। उसके बाद पूछा है कि आपका हाईएस्ट एकेडमिक पासिंग ईयर कौन सा है, उसके बारे में अगर आप डिटेल से बताना चाहें, जैसे कि आपका पासिंग ईयर कौन सा है तो आप अपना पासिंग ईयर बता सकते हैं कि आपका जैसे कि बी बी टेक कर रखा है तो उसका पास आउट ईयर कौन सा था, अगर आपने Diploma कर रखा है उसका पास आउट ईयर कौन सा था। देन फिर यहाँ पे करंट लोकेशन के बारे में पूछा है और आपका यहाँ पे पूछा गया है कि अब प्लीज़ अपलोड योर रिज्यूम, तो यहाँ पे ऐड फाइल वाला ऑप्शन है, इस पर टिक करना है, फाइल मैनेजर ओपन होगा, वहाँ पे जहाँ पे भी आपका रिज्यूम है उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है। फाइनली सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो ये रहा आपका पूरा प्रोसेस और जो आपने ईमेल आईडी यहाँ पे डाला है उससे ही आप आपसे कनेक्ट किया जाएगा। एचआर आप उस ईमेल आईडी के थ्रू आपसे कनेक्ट करेगा, डायरेक्टली आपको ईमेल आ जाएगा। अगर आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा उसका देखिए, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको ईमेल आ जाएगा आपके वॉक इन इंटरव्यू के लिए, और जो वॉक इन इंटरव्यू रहेगा वो आपका ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों मीडियम में लिया जा सकता है, जो कि डिसाइड करेगी कंपनी। और यहाँ पे पैकेज आपका बढ़िया है, अगर आप इंटरेस्टेड है तो इसको अप्लाई कर दीजिएगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हैं। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।